कभी बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar के खनकती आवाजों में बिहार के हित और विशेष राज्य के दर्जे को लेकर मांग उठा करती थी, लेकिन अब थक गए हैं। कितने दिनों तक विशेष राज्य के दर्जे को लेकर मांग के लिए हाथ फैलाए रखेंगे, ये मैं नहीं कह रहा, ये बात खुद विकास पुरुष के विकास मंत्री बिजेन्द्र यादव ने कहा है। सुनिए।
हो गई। विशेष राज्य का दर्जा का मांग करते करते हम लोगों ने क्या कहते हैं कमेटी भी गठन हुआ, उसने भी रिपोर्ट दिया, लेकिन इसके बाद भी कोई नतीजा नहीं निकला। तब कितनी मांग की जाए।
नहीं, विपक्ष कहता रहा है कि हम लोगों ने सर्वसम्मति से वो किया था, तो इसके।
अब विपक्ष क्या कहता है, हम लोग जो एक सरकार में हैं, ये मांग की एक सीमा न होगी। 7-8 साल तक लगातार मांग कर भी की, तब कितने दिन अनवरत यही किया जाए, अपना काम कर रहे हैं।
इस बयान को लेकर जब BJP नेता नितिन नवीन से सवाल किया गया तो सुनिए उन्होंने क्या कहा।
जो विशेष दर्जा का मांग था वो अप्रासंगिक हो गया। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आज बिहार को उससे अधिक दिया है। आज सड़क के क्षेत्र को ही आप ले लीजिए तो 54,000 करोड़ का पैकेज का घोषणा किया गया था माननीय प्रधानमंत्री जी से। आज 1,17,000 करोड़ की योजनाएं चल रही है बिहार में। आप इसके इतर जाइए, आयुष्मान भारत, आज हर परिवार को 5 लाख की बीमा देना, किसान सम्मान योजना, हर किसान को सम्मान के रूप में 6,000 करोड़ रुपये का राशि दिया जाना। आप ऐसे ऐसे अगर जोड़िएगा तो अनंत योजना है। आज वैक्सीनेशन का कार्यक्रम था, पूरे देश में फ्री वैक्सीनेशन कर दिया गया, इसका लाभ बिहार को कितना मिला। तो आज तो हम लोग को धन्यवाद देना चाहिए कि आज प्रधानमंत्री जी का सोच है कि हर राज्य आत्मनिर्भर बने, और मेरा भी मानना है कि आज बिहार को मांगने की जरूरत नहीं है, बिहार तो आगे बढ़ रहा है। माननीय nitish kumar के नेतृत्व में बिहार में और BJP की सरकार ने बिहार को निरंतर आगे बढ़ाया है। आज हर सेक्टर में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो अब तो हम लोग आत्मनिर्भर बनने की कल्पना में काम कर रहे हैं, और बिहार अब आत्मनिर्भर कैसे बने, भारत कैसे आत्मनिर्भर बने, इसकी ओर माननीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय nitish kumar जी का लगातार ध्यान रहा है।
वहीं राजद नेता मनोज झा ने बिजेन्द्र यादव के बयान को बेबसी की जुबान कहा और केंद्र सरकार की आलोचना की।
ये मैं समझता हूं कि बहुत भूल होगी आकलन की। कल मैं माननीय मुख्यमंत्री जी के एक वरिष्ठ मंत्री का बयान मैंने सुना कि हम लोग थक गए। ये बेबसी की जुबान लगी और ये बेबसी की जुबान न राष्ट्रीय जनता दल को पसंद है, न बिहार के मानस को पसंद है। हम आखिर अपना हक मांग रहे हैं। 47 से लेके अब तक की सरकारों ने बिहार को जो उसका हक मिलना चाहिए, जो हकूक होने चाहिए, उसमें कोताही बरती है।
इस मांग को सामने रखे 7 से 8 साल का वक्त गुजर चुका है। इस बीच बिहार विधानसभा के चुनाव भी 2 बार हो चुके हैं। ना तो बिहार सरकार ने फिर से अपने इस मांग को उठाया और ना ही इसको लेकर बिहार सरकार की प्रतिबद्धता दिखी। अब देखना यह है कि क्या फिर से चर्चे में आए विशेष राज्य की मांग के मुद्दे पर जुगनू जगमगाती है या नहीं। ब्यूरो रिपोर्ट, bihar tak.